तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो। इसमें कहते हैं एक particle mass 100 gram projected at t equal to zero with speed 20 metre. तो ये जो पार्टिकल है यहाँ से ये, ये जो पार्टिकल है, इस पार्टिकल का मास कितना है भाई? इस पार्टिकल का मास जो है वो, अ, 100 ग्राम है, ठीक है ना। 100 ग्राम मतलब पॉइंट वन के जी, ठीक है। अब ये कहते हैं कि ये स्पीड 20 मीटर पर सेकेंड यू से फेंका गया। अब एट एंगल, ये एंगल ऑफ प्रोजेक्शन जो है वो 45 डिग्री। तो मान लो कहीं पर है, ये यहाँ पर है और उसको टाइम बीत चुका है यहाँ तक आने में 2 सेकेंड लग चुका है। तो ये कहते हैं कि find the magnitude of the angular momentum. देखो एंगुलर मोमेंटम का मैग्नीट्यूड निकालना है तो अगर देखो एंगुलर मोमेंटम, एक तरीका ये है कि ये जो पॉइंट ओरिजिन ओ है और ये पॉइंट ए है, तो इस ए पॉइंट पे वेक्टर में एंगुलर मोमेंटम निकाल लो और फिर उसका मैग्नीट्यूड ले लो, वैसे भी सवाल हो जाएगा, पर वो प्रोसेस बहुत लंबा है यार, समझ ना। यहाँ पर एंगुलर मोमेंटम निकाल लो वेक्टर में, फर्स्ट मेथड, फर्स्ट अप्रोच ये है कि एंगुलर मोमेंटम निकाल लो यहाँ पर बाई यू वेक्टर फॉर्म में angular momentum M, M linear momentum, linear momentum multiplied by perpendicular distance, ठीक है। एक तरीका ये होता है। तो ये जो मेथड है लॉन्ग प्रोसेस है, लंबा आ जाएगा, ठीक है। सेकेंड अप्रोच ये है, सेकेंड मेथड ये है कि मैं एक थियरम लगा देता हूँ, वो आप थियरम पढ़े होगे रोटेशन में, पढ़ाया गया होगा आप, हो गया आपको। तो angular momentum, change in angular momentum, that is angular momentum final minus angular momentum initial is equal to integral change in angular momentum torque multiplied by D T. तो angular momentum, uh, torque multiplied by D T, angular ये यहाँ से, तो टाइम 0 से 2 सेकंड तक हमें निकालना है। टॉर्क निकाल लो यहाँ पे, टॉर्क देखोगे तो इस पे एक ही फोर्स लग रहा है यार, एक ही फोर्स लग रहा है जो कि एम जी है, और अगर इसका कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई है तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ से तुम देखोगे ये वाली जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, this is perpendicular distance x. तो यहाँ पर जो मैं torque change in angular momentum initial 0 था, तो फाइनल एंगुलर मोमेंटम मतलब एंगुलर मोमेंटम ए पॉइंट पे, तो यहाँ पे टॉर्क आ जाएगा एम जी एक्स, टॉर्क यहाँ पे जो बनेगा वो एम जी एक्स और मल्टीप्लाइड बाई डी टी, और ये लिमिट जाएगा 0 से 2 सेकेंड तक, ठीक है। अब यहाँ से एक्स वेलोसिटी के टर्म में लिखो तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स एक्सिस वाली वेलोसिटी और टाइम टी, तो एक्स एक्सिस वाली वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, यू कॉस 45 और मल्टीप्लाइड बाई टाइम टी, तो यह आ जाएगा एम जी और यह आ जाएगा यू कॉस 45 और टाइम टी से मल्टीप्लाई किए डी टी किए और ये 0 से, अ, 2 सेकेंड किए। इसका मतलब ये हुआ कि एम जी U cos forty five ये सब बाहर आ जाएगा और ये T square upon two integrate हो जाएगा, ज़ीरो से टू लिमिट चला जाएगा। तो फाइनली अब इसको सारी वैल्यू रखो, मास रखो ज़ीरो पॉइंट वन जी की वैल्यू टेन ले लो, यू कितना से फेंके थे twenty, cos forty five one by root two रखो और यहाँ से वन बाई टू और ये टू का स्क्वायर जो है वो फोर आ जाएगा। तो फाइनली ये ये पॉइंट इसको ख़त्म कर दिया और ये टू टाइम्स इसको ख़त्म कर दिया, तो और ये आ जाएगा फोर्टी, फोर्टी रूट टू। तो फोर्टी रूट टू को ऊपर नीचे रूट टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो फाइनली कितना बनेगा भाई, यह आ जाएगा ट्वेंटी रूट टू। तो angular momentum at the point A is equal to twenty root two, या ट्वेंटी रूट टू को मैं एट हंड्रेड अंडर रूट लिख सकता हूँ ना भाई। तो अगर मैं एट हंड्रेड अंडर रूट लिख सकता हूँ तो इन्होंने जो दिया है रूट अंडर एक्स दिया है, तो यहाँ से सोल्यूशन एक्स की वैल्यू आ जाएगी eight hundred. This is the final solution of this problem कि एक्स की वैल्यू अपनी एट हंड्रेड आ जाएगी। तो एक्स की वैल्यू, के की वैल्यू यहाँ के दिया हुआ था, तो के की वैल्यू जो है यहाँ पर एट हंड्रेड आ गया। This is the final solution. Thanks for watching this video.